जय श्री हरी, जय श्री राम, इस विडियो में हम बात करेंगे जून महीने में आने वाली जेश्ट पूर्निमा के बारे में. उससे पहले, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें, ताकि आपको हमारे आने वाल हर विडियो की अपदेट मिलती रहे. शास्त्रों में जेश्ट महा की पूर्निमा तिथी का बड़ा मेहत्व बताया गया है. इस दिन स्रान, दान धर्म के कारियों का विधान है. कहा जाता है कि, आज के दिन गंगा जी में सनान, दान और कुछ विशेश उपाई करने से, व भगवान शंकर व विश्णु जी की पूजा से शुब फलों की प्राप्ती होती है. जेश्ट महा की पूर्निमा तिथी को वट पूर्निमा का पर्व और कबीरदास जयनती भी मनाई जाती है. इस कारण इस तिथी का मेहत्व और भी अधिक बढ़ जाता है. आज हम आपको स साल 2021 जेश्ट पूर्निमा व्रत की सही तारीक, पूजा का शुब मुहूर्त, पूजा विधी और इस दिन मनुकामना पूरी करने के लिए किये जाने वाले एक चमतकारिक उपाय के बारे में बताएंगे. जेश्ट शुखी पूर्निमा शुब मुहूर्त दोहजार इक्कीस साल 2021 में जेश्ट पूर्निमा का व्रत, 24 जून, गुरुबार के दिन रखा जाएगा. पूर्निमा तिथी आरंभ होगी 24 जून, प्रांतह काल 3 बच के 32 मिनट मिनट पर. पूर्निमा तिथी समाप्त होगी 25 जून, प्रांतह काल 12 बच के 9 मिनट मिनट पर. जेश्ट पूर्नेमा पूजाविधी जेश्ट पूर्नेमा उपाए शास्त्रों में जेश्ट पूर्नेमा का विशेश महत्व है मान्यता है कि इस दिन से श्रद्धालू गंगा जल लेकर अमरनाथ यात्रा के लिए निकलते हैं यह हिंदू वर्ष का तीसरा माह होता है इस समय गर्मी अपने चरम पर होती है इसलिए इस महीने में जल का महत्व और अधिक बढ़ जाता है यदि आज के दिन कुछ उपाए किये जाएं तो कहते हैं कि व्यक्ति को जीवन में सभी सुखों और धन धान्य की प्राप्ती होती है आये जानते हैं इस दिन के जाने वाले विशेश कार्य और उपाए पूर्णिमा तिथी पर भगवन सत्यनारायन की व्रत कथा का श्रवन करने से व्यक्ति के सभी दुख दूर होते हैं जेश्ट पूर्णिमा के दिन पूजा के समयमा लक्ष्मी जी को ग्यारह कौडियां हल्दी का तिलग कर अरपित करें और अगले दिन इन्हें लाल कपड़े में बांध कर तिजोरी में रख दे इस से जीवन में सुख सम्रिध्धी और आर्थिक संपन्नता होती है कहते हैं कि आज के दिन पीपल के व्रिक्ष पर भगवान विष्णू जी देवी लक्ष्मी संग विराजते हैं इसलिए एक लोटा जल में कच्चा दूड मिलाकर बताशा या चीनी डालकर पीपल के पेड़ को अरपित किया जाए तो है धन लाब के योग बनते हैं घर के मंदिर में विष्णू जी का फूलों से श्रिंगार कर उनके सामने दीपक जलाकर पूजा करना शुब होता है अगर आपको विडियो अच्छा लगा तो विडियो को लाइक करें और शेय करें जय श्री हरी, जय श्री राम